नुसरत को ये ताना मिला कि तुम बहुत मोटे हो, तुम्हारा बदन बहुत भारी है, तुम्हारी आवाज़ बहुत भारी है, लिहाजा तुम सुरीली आवाज़, तुम बेहतरीन आवाज़ के मालिक नहीं हो सकते हो।
वो किस्सा सुनाइए जब नुसरत सो रहे हैं और सोते सोते गाने लग रहे हैं।
मतलब नुसरत ने पढ़, पढ़ना शुरू किया और सारी भीड़ जो है फिर वहाँ जमती शुरू हो जमनी शुरू हो गई।
हम्म, हम्म।
जब सोने का भाव 500 के आसपास था, 540 रुपये तोला था, उस समय उन्होंने एक शो के एक लाख अस्सी हज़ार रुपये लिए थे।
आर डी बर्मन से पहले वो आदमी इलेक्ट्रिक गिटार अपनी उसमें
बिल्कुल, उन्होंने बहुत सारे प्रयोग किए हैं।
फिर बोला कि भाई तुम्हारा कत्ल कर देंगे, ये क्या बोल दिया।
बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने।
राज कपूर ने Rishi Kapoor की शादी में बुलाया कि नौशाद कहते हैं मैंने तो आपके पिताजी को जानता हूँ, आपके बारे में क्या कहूँ।
शादी में उनका एल्बम आया ओ शराबी, Sabri ब्रदर्स ने फिर अगला एल्बम निकाला ओ शराबी छोड़ दे पीना। उसके बाद अजीज़ मियाँ का जो उन्होंने फिर निकाला कि हाय कमबख्त तूने पी ही नहीं। <laughs> तो
जर्मनी, जर्मनी का शहर बर्लिन, बर्लिन का एक शराब खाना, वहाँ बैठा हुआ है एक जर्मन, वो सुन रहा है एक गाना और पी रहा है शराब। और वो गाना जब भी वो बार बार जाता है, जब वो शराब खाने में बार बार वही गाना सुनता है, उसको इतना मज़ा आता है। फिर वो कुछ दिनों के बाद एक प्रोफेसर साहब के पास जाता है, कहता है प्रोफेसर साहब मुझे ये उर्दू सीखनी है। तो सब अलग अलग कारण बता रहे होते हैं कि भाई मुझे अपनी पढ़ाई के लिए सीखनी है, मुझे इसलिए, मुझे कुछ इसके कुछ अलग अलग सबके कारण होते हैं। लेकिन ये कहता है कि मुझे इसलिए सीखनी है क्योंकि मैंने एक शराब खाने में एक गाना सुना था और वो उसके मुझे माने नहीं पता थे, वो उर्दू में था इसलिए मुझे उर्दू सीखनी है। और वो जो नगमा था वो था Nusrat Fateh Ali Khan का। हम आज उस पर बात करेंगे। ये नुसरत की किताब है, रेख्ता पब्लिकेशन से आई है, सूफीनामा उसका एक वेंचर है, उससे छपी है। उसके बाद हम बात करेंगे, उसके अलावा हम लोग बात करेंगे, ये है किताब Gramophoen Qawwali की। इसमें तो कमाल कमाल किस्से हैं कि 1975 की बात है कि जब 1975 में सोना, एक तोला सोना 540 रुपए का था, उस समय एक कव्वाल आता है और वो कव्वाल एक लाख अस्सी हज़ार रुपये लेता है। है ना, कमाल बात है कि नहीं। और इसे लिखा और संपादित किया है, संपादित किया है और इसकी जो भूमिका जिसके लिए, जिसका मैं कायल हो गया हूँ, वो लिखी है इसकी Gramophoen Qawwali की लिखी है Suman Mishra ने और नुसरत वाले की लिखी है Rayaan Abululai ने। कैसे हैं आप लोग?
बहुत बढ़िया, आप कैसे हैं?
अब ये बताइए कि नुसरत से ही शुरू करते हैं, फिर आएंगे ग्रामोफोन पे। वो किस्सा सुनाइए जब नुसरत सो रहे हैं और सोते सोते गाने लग रहे हैं। और कमाल यहाँ पे ये है कि नुसरत, एक समय ऐसा है नुसरत को लोग कहते थे कि भाई आप, जब वो जाते थे कव्वाली पार्टियों में तो उनके पार्टी वाले भी थे तो वो <laughs> गाड़ी में बैठते थे जाके कि भाई तुम्हारे बस की कव्वाली नहीं है।
नुसरत शुरू से बहुत मोटे थे।
और उस ज़माने में कहा जाता था कि जो कव्वाल हुआ करते थे वो उन्हें बहुत पतला होना पड़ता था, लेकिन नुसरत की इस कदर लहीम शहीम था उनका बदन कि हर लोग उन्हें वो ताना देते थे कि साहब आपका जो साहिबज़ादा है फ़तेह अली ख़ान को, कि आपका जो बेटा है नुसरत, उसकी आवाज़ भी बहुत मोटी है, उसका बदन भी बहुत मोटा है, जिसके वजह से जो आपके यहाँ की ख़ानदानी जो Qawwali का जो एक सिलसिला है वो शायद कहीं बंद ना हो जाए, क्योंकि मुझे नुसरत को देख कर के कहीं से भी ये महसूस नहीं होता है कि ये इस कदर अच्छी Qawwali गा सकता है जिस कदर आप गाते हैं। लिहाजा बचपन से ही नुसरत को ये ताना मिला कि तुम बहुत मोटे हो, तुम्हारा बदन बहुत भारी है, तुम्हारी आवाज़ बहुत भारी है, लिहाजा तुम सुरीली आवाज़, तुम बेहतरीन आवाज़ के मालिक नहीं हो सकते हो। तो ये सिलसिला उनके साथ शुरू से लगा रहा, जिसकी वजह से वो काफ़ी गमगीन भी रहते थे कि काश मेरी आवाज़ भी मेरे बाप जैसी हो जाए, मेरे दादा जैसी हो जाए, मेरे चचा जैसी हो जाए, ताकि मैं भी अपने ख़ानदानी जो रिवायत है, जो Qawwali का जो सिलसिला है, उसको मैं भी दूर तक लोगों तक पहुंचा सकूं। उस सिलसिले की बात है कि एक रोज़ वो रात को सोते हैं और रात में ख्वाब देखते हैं कि साहब मैं जो हूँ वो एक दरगाह के पास खड़ा हुआ हूँ और वहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि गाओ। ये उस वक्त की बात है जब नुसरत के वालिद फ़तेह अली ख़ान का इंतकाल हो चुका होता है और नुसरत को समझाने वाला, नुसरत को बताने वाला, नुसरत को कोई कुछ कहने वाला कि साहब तुम ये कर सकते हो, तुम अपने बाप दादा की रिवायत को आगे ले जा सकते हो, उस उस समय कोई भी नहीं था। कहते हैं कि ख्वाब में नुसरत को अजमेर शरीफ की दरगाह की ज़ियारत होती है और अजमेर शरीफ की दरगाह के सहन के पास पास उनके वालिद ख्वाब में आते हैं और कहते हैं कि नुसरत, मैं तुम्हारा बाप तुम्हें आज ये हुक्म देता है कि तुम अजमेर शरीफ की दरगाह पर बैठ करके Qawwali गाओ, तुम अपनी आवाज़ों को न देखो, तुम अपने माजी को न देखो कि तुमने क्या किया है, तुम्हारी आवाज़ कैसी है, तुम गा पाओगे कि नहीं, तुम जब गाओगे तो लोग क्या सोचेंगे, लोग तुम्हारा कहीं मजाक ना उड़ाएंगे, तुम सिर्फ गाओ क्योंकि तुम्हें तुम्हारा बाप हुक्म देता है। नुसरत का कहना है कि मैंने उस रात जब गाया तो दो चीज़ें मेरे साथ थी। पहली चीज़ तो बाप की हिम्मत, बाप का कहा हुआ जो फरमान था वो साथ था। दूसरी चीज़, अजमेर शरीफ में ख्वाजा गरीब नवाज़ की दरगाह की चौखट पर बैठ करके गा रहे थे, इसलिए ये यकीन था कि कुछ भी गाएंगे ख्वाजा साहब की दरगाह में वो कबूल किया जाएगा।
यहाँ इस किस्से का एक और रूप प्रचलित है, वो ये था कि उनको वो सपने में जो वो सोते हुए एक घंटा गाते रहे लगातार।
हाँ ये है कि पलंग सब पलंग के चारों ओर घर वाले इकट्ठे हुए।
हाँ, चारों तरफ सब आ गए। अब ये अजमेर शरीफ तो कभी गए नहीं थे, तो इन्होंने जो है वो पूरी दरगाह जहाँ पर बैठ के उन्होंने वो Qawwali पढ़ी थी उसका पूरा नक्शा इन्होंने बताया घर वालों को कि इस तरह की कोई दरगाह है, यहाँ पर ये है, यहाँ पर ऐसे है।
हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो घर वालों ने वो तुरंत पहचान लिया कि ये अजमेर शरीफ की बात कर रहा है और उसी दिन से उनको जो है टोली में शामिल कर लिया गया।
हाँ हाँ हाँ। शामिल कर लिया गया।
और कहते हैं कि बाद में जब वो अजमेर शरीफ पहुँचे तो उन्होंने खुद्दामों ने कहा कि आप अंदर आके गाइए, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं उसी जगह पे गाना चाहता हूँ जिस जगह पे मुझे सब ख्वाब में मैंने बैठ बैठ के गाया था।
शरीफ पहुंच गए। हाँ।
तो वो उसी जगह बैठ के उन्होंने Qawwali पढ़ी, जो जो Qawwali पढ़ी थी उन्होंने।
कमाल है। अच्छा, पिताजी भी इनके बहुत बड़े कव्वाल रहे, फ़तेह अली खान, है ना, बहुत बड़े कव्वाल।
बहुत बड़े कव्वाल जी।
मतलब मैं इतना इस किताब से पहले या इतना उनके बारे में नहीं जानता था, नुसरत को ही जानता था, पर मैंने उसके बाद बड़ा फ़तेह अली खान को बड़ा ती चारों जो उनके चौथे तो वो आ, वो तो अपना शायरी वायरी करते थे, हालांकि उन्होंने की है आगे आगे, है ना, हाँ
जी।
नवाजिश अली खान।
नवा वो आगे उन्होंने सलामत, मुबारक और फ़तेह, ये तीनों लोग।
फतेह,
तो सलामत तो जो हारमोनियम बजाते थे, कहते हैं भारतीय उपमहाद्वीप में उनके ऐसा कोई हारमोनियम नहीं बजाता था,
बिल्कुल।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उस समय उनकी तूती बोलती थी।
है ना। वो कौन थी, इलाही जान आई थी।
इलाही जान साहिबा, बिल्कुल।
हाँ हाँ हाँ, क्या था?
वाक़या कुछ यूँ था कि फ़तेह अली ख़ान साहब से वो मिलने आई थी।
हाँ
जब उसने मुलाकात किया तो लोगों ने वहाँ पर के आसपास के लोगों ने कहा कि आप कुछ गाइए, तो इन्होंने कहा कि गाने को तो गा दूँ, हारमोनियम कौन बजाएगा?
हाँ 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 हाँ
तो हुआ कि सलामत हारमोनियम बजा देंगे, लेकिन सलामत की मश्क उस वक्त उतनी अच्छी नहीं थी कि वो बेहतरीन तरीक़े से गा सकें और उस पर इलाही जान साहिबा जो हैं वो मुज़ाहिरा पेश कर सके।
हाँ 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 हाँ
तो कहा गया कि जब सलामत ने ने हारमोनियम पे हाथ रखा तो बेहतरीन तरीक़े से कर नहीं पाए वो, जिसकी वजह से इलाही जान ने बीच महफ़िल में ही उनको रुकवा दिया और कहा कि आप अच्छा नहीं बजाते हैं, पहले जाइए और मश्क करके आइए।
हाँ।
तो फिर उसके बाद उन्होंने तगोदौ की।
नहीं, उसमें एक बड़ा वो है, बड़ा सुंदर वाक्य है कि मुबारक अली कहते हैं कि ये मुश्ताक खान का बेटा है, तो है ना, है ना, तो वो कहते हैं कि ना ना उनका बेटा तो नहीं हो सकता, तो कहें
हाँ, ये फैज़ अली खान का बेटा नहीं हो सकता।
हाँ बिल्कुल, वो बात
कि नहीं छः महीने बाद आइएगा तब।
तो
अना पे आ गई थी कि, कि नहीं नहीं साहब, इलाही बख्श का बेटा तो ये मालूम नहीं होता है।
हाँ हाँ
ये अगर फ़तेह अली ख़ान का भाई होता, ये अगर इलाही बख्श का बेटा होता तो इसके हाथ हारमोनियम पर बेहतरीन तरीक़े से चलते।
हाँ हाँ
तो वो चीज़ें जो थी वो सलामत को लग गई थी।
हाँ हाँ हाँ
तो सलामत ने ये स्टेटमेंट दिया था कि आप छः महीने बाद आएँ और उसके बाद आप को मैं बजा कर के दिखाऊंगा।
हाँ हाँ हम्म।
तो लिहाजा वो सिलसिला फिर होता है कि इलाही जान आती हैं और वो गाती हैं और कहने वाले ने ये कहा और लिखे वा लिखने वाले ने ये भी लिखा है कि उस वक्त जो है वो पहला जो दम तोड़ा गया था वो इलाही जान खामोश हुई कि साहब आप क्या बजाते हो।
लिखने वाला हाँ, क्या बजाते हो हैं?
तो मेहनत की बातें थी ये सब।
और उसमें यह भी है कि इतनी हारमोनियम की प्रैक्टिस करते थे दिन भर, फिर उसके बाद उनकी उंगलियां दर्द
बर्फ में डाल
बर्फ़ पे रख, बिल्कुल बिल्कुल।
बर्फ में डाल दी जाती थी, है ना। हम लोग जो नाम की बात कर रहे थे, इनसे भी मिस हुआ, मुझसे मिस हुआ। मैं कुछ और नाम बोल रहा था उनके पिताजी का, मौला बख्श, मौला बख्श।
बख्श। जी
मौला बख्श दादा जी, दादा हुए उनके जी, नुसरत के दादा।
हाँ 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 हाँ, उनके दादा हुए। हम्म, पिताजी तो फतेह अली खान। अच्छा हाँ, यही जो किस्सा आप बता रहे हैं ना, इसी तरह का कुछ इनके नुसरत के साथ होता है जब पंडित दीनानाथ आते हैं, है ना।
जी बिल्कुल। और वो तो कहते हैं कि मैं तो अपना सुर जो है अपने गले में लेके ही वापस जा रहा हूँ Pakistan से, कोई तबला बजाने वाला ही नहीं मिल रहा।
हाँ हाँ
तो इनके जो वालिद साहब होते हैं उन वो नुसरत साहब को कहते हैं कि एक काम करो कि तुम बजाओ तबला, संगत दो तुम।
हाँ।
तो उनको देख के वो कहते हैं कि ये छोटा बच्चा स्कूल से आए थे वो,
नहीं, वो उसमें एक बड़ा वो है, जैसे आप कह रहे थे ना, ये मोटू नुसरत।
हाँ ये मोटू नुसरत
हाँ, ये वो, वो, वो शक्लो शबाहत ऐसी थी कि सामने वाला देख।
वो वैसा ही था कि तो उन्होंने फिर जब बजाना शुरू किया तो देख के वो हैरान रह गए। उन्होंने कहा कि मतलब ये कैसे आ, और जब जगह जगह सा, साबित किया है नुसरत ने।
हाँ हाँ
और इससे नुसरत की कहानी से एक चीज़ और भी साबित होती है कि अगर आप मेहनत करते हैं तो आप किसी भी मुकाम को पा सकते हैं।
हाँ हम्म हाँ हाँ हाँ। एक वो मुकाम है कि जहाँ पे अमीर खुसरो के मतलब जश जश्न अमीर खुसरो हो रहा है और एक बहुत बड़े कव्वाल गा रहे हैं, मतलब उनका ऐसा रसूख है कि जब वो गाते हैं उनको उनके बाद फिर जो जनता होती है वो छितर जाती है।
गुलाम फरीद गुलाम फरीद साबरी उस समय इतने पॉपुलर थे कि कि मतलब पूरी जनता उन्हीं को सुनने के लिए पागल रहती थी।
हम्म।
और उसके अलावा नुसरत चूँकि अभी शुरुआत कर रहे थे तो जो उनके इनसे और भी सीनियर जो कव्वाल थे तो अक्सर वो कव्वाल जो है आ, सारे कलाम पहले ही सेलेक्ट कर लेते थे।
हम्म।
ये दो तीन दिन पहले ही पहुंच जाते थे किसी भी प्रोग्राम से पहले, और वो सारे कलाम पहले ही सेलेक्ट कर लेते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब नुसरत साहब आए तो वहाँ भी यही हुआ कि आ, लोगों ने कहा कि मतलब इन्होंने जब कहा कि ये कलाम पढ़ते हैं आज रंग है, तो ये तो फलां गा, फलाने गा रहे हैं, तो आज ये आज हम पढ़ते हैं छाप तिलक, तो ये साबरी ब्रदर्स गा रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तब इन्होंने फिर अपने जो इनके वालिद साहब ने एक हज़रत अमीर खुसरो का कलाम इन्होंने इन्हें सिखाया था, मैं तो पिया से नैना लड़ाई रे, घर नारी गवारी कहे सो कहे, तो इन्होंने वो पढ़ा।
हम्म। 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 हम्म।
और कहते हैं कि उस दिन स्टेज पर इतने सारे लोग आ गए थे, मतलब फैज़ अली फैज़ फैज़ अहमद फैज़ भी स्टेज पर थे बिल्कुल, और वो सब उन्होंने स्टेज पे आके फिर उनके इनका साथ देना शुरू कर दिया।
फैज़ अहमद फैज़ आ गए थे, पीर ज़्यादा थे वहाँ पे। हाँ। हाँ।
और वो मतलब कहते हैं कि मतलब यादगार महफिल महफिलों में से एक थी।
हाँ, वो सब स्टेज पे आके इनका जो है उनके साथ साथ देने लगे थे।
इनका साथ देने लगे थे बिल्कुल।
अच्छा, मैं जो बात कर रहा था वो अमीर खुसरो वाला जो वो इवेंट था जिसमें ये सब इधर उधर टेंट, जो पहला जो जब इनकी
नहीं, वो पाक पतन में था, वो बाबा फरीद की द, की दरगाह पे
वो
अच्छा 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 अच्छा,
दाता साहब।
जी, वो बाबा फरीद की दरगाह पे पाक पतन में था।
हाँ वो पहला, हाँ हाँ हाँ, हम्म
तो जब वहाँ पर जब ये पहुँचे और वहाँ पर पढ़ना शुरू किया इन इन्होंने, तो वहाँ पर भी बहुत सारे कव्वाल शुरू से ही मतलब सारे कलाम लेके, और साबरी ब्रदर्स का ये था कि वो पढ़ते थे और उसके बाद पूरी जनता उठ के अपना इधर उधर छितरा जाती थी।
हम्म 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 छितरा जाती थी।
उसके बाद क्या हुआ था कि जब नुसरत आए और नुसरत ने कलाम शुरू ही किया तो जो इधर उधर की जनता थी, जो गांधी फिल्म में देखते हैं ना कि मोहम्मद अली जिन्ना भाषण दे रहे होते हैं, सारे लोग बैठे होते हैं और गांधी पूरी पूरा इंडिया घूम के आए हैं और वो खड़े होते हैं भाषण देने, तो कोई नहीं सुन रहा होता, सब इधर उधर।
हाँ। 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 हाँ।
और गांधी शुरू करते हैं कि भारत क्या है, भारत है एक लाख देहात, जैसे ही बोलते हैं वैसे ही सब लोग घूम फिर के वहाँ बैठ जाते हैं।
हाँ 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 हाँ
तो वही हाल हुआ था कि मतलब नुसरत ने पढ़, पढ़ना शुरू किया और सारी भीड़ जो है फिर वहाँ जमती शुरू हो जमनी शुरू हो गई।
हम्म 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 हम्म। हाँ मतलब कमाल है ये। और ये वही उस जगह पे कुछ अ, जो साबरी की अब इस पे आ जाते हैं, इस किताब पे भी आ जाते हैं।
जी जी।
तो गुलाम फरीद साबरी जो थे, ये भी यहाँ इंडिया में पैदा हुए, उसके बाद बंटवारे के बाद तो कहते हैं जब ये उधर गए तब इनको, है ना, रोहतक में पैदा हुए, जब ये वहाँ गए कराची शायद, है ना, कराची गए, फिर उसके बाद वहाँ पे उन्हें बड़ा शरणार्थी कैंपों में रहते थे, सड़क बनाने का काम करना पड़ा, बड़े बहुत बीमार हो गए, लोगों ने कहा अब आपकी ठीक नहीं होगी आवाज़ आवाज़
रोहतक में पैदा हुए थे, हरियाणा हरियाणा में।
बिल्कुल।
क्या था। और उसके बाद फिर यही गुलाम फरीद, मैं वही कनेक्ट कर पा रहा हूँ, वही गुलाम फरीद हैं और वही वही नुसरत हैं।
नुसरत में बिल्कुल जो महान लोगों की जो कहानियाँ होती हैं उनमें बहुत सारी सिमिलरिटीज़ होती हैं।
हाँ।
जब आप देखेंगे तो हालांकि एक कहानी दूसरी कहानी कभी नहीं बन सकती, लेकिन फिर भी बहुत सारी सिमिलरिटीज़ होती हैं जो खास करके मेहनत और जो स्ट्रगल है, वो स्ट्रगल हर बड़े फनकार की लाइफ में होता है, चाहे आप अमिताभ
हाँ। हम्म। अच्छा, स्ट्रगल भी होता है और प्रतिद्वंद्विता भी होती है। वो वो अजीज मियाँ और आप कह रहे थे जब हम लोग भी बात कर रहे थे।
बिल्कुल। जी, अजीज़ मियाँ तो उस समय दो बड़े नाम थे, अजीज़ मियाँ जो मेरठी, वो भी बहुत कमाल का की Qawwali पढ़ रहे थे, उनका बिल्कुल एक अलग स्टाइल है Qawwali का, और इधर साबरी ब्रदर्स, और इन दोनों में प्रतिद्वंदता ऐसी चलती थी कि अजीज़ मियाँ अपना कलाम खुद लिखते थे, खुद ही कंपोज करते थे, खुद ही लिखते थे।
हाँ। हम्म।
तो उन्होंने पहले उनका एल्बम आया ओ शराबी, तो उसके बाद जो है साबरी ब्रदर्स ने फिर अगला एल्बम निकाला ओ शराबी छोड़ दे पीना।
हम्म।
उसके बाद अजीज़ मियाँ का जो उन्होंने फिर निकाला कि हाय कमबख्त तूने पी ही नहीं। <laughs> तो, तो इन इनमें चलता था, लेकिन लेकिन ये था कि ये सारे लीजेंड थे उस समय के, और इन्होंने Qawwali को इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पॉपुलर करने में एक बड़ा योगदान दिया।
हाँ हाँ। हम्म,
जैसे जब आप दोनों किताबें पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। इससे पहले जब हमने गुलदस्ता Qawwali की थी तो उसके बाद जो पहले खानकाहों में जब Qawwali पढ़ी जाती थी, उसके बाद Qawwali ग्रामोफोन जब आया तो पहली बार लोगों को ये सब, क्योंकि कव्वाल अपना पूरी ज़िंदगी अपनी निकाल देते थे कि अब गुरुओं के पास बैठ के कि कोई एक कलाम सिखा दे, और पूरा गुरुकुल वाली पूरी परंपरा होती थी कि गुरु उनसे सारे काम करवा सकता है, वो दिन भर गुरु के पास बैठे रहेंगे, तब कहीं जाके सालों के बाद वो एक कलाम उनको सिखाएगा, एक बंदिश सिखा सिखाएगा। अब उसमें ये होता था कि जब ग्रामोफोन आया तब इन्हें ये एहसास हुआ कि अरे मतलब हम सिर्फ इसको याद ही नहीं, याद करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, हम ये कलाम कहीं भी बैठ के कभी भी सुन सकते हैं। तो उस समय बहुत सारे कव्वाल फेमस हुए और उसके बाद इंडिया में Qawwali बहुत तेज़ी से प्रचलित हुई, लोगों में बहुत पॉपुलर हुई Qawwali में बहुत सारी विसंगतियाँ भी आई। जब क्योंकि जब पॉपुलर चीज़ें आप करने लगते हो तो धीरे धीरे उसका मयार कम कम होता जाता है। उसके बाद जब तो उस समय फिर इंडिया में बहुत सारे फेमस कव्वाल हुए, लेकिन जब बट उसके बाद आया दौर आकाशवाणी का, रेडियो का। रेडियो का जब दौर आया तो रेडियो के दौर में के आते ही पार्टीशन हो गया और पार्टीशन में पाकिस्तान ने तो Qawwali को बहुत फ़रोग़ दिया, लेकिन इंडिया वालों ने क्या किया कि यहाँ पर फिर चूंकि और दूसरी विधाएं मर रही थी तो इंडिया में शास्त्रीय संगीत को और बाकी जो लोक गीतों को, इन सबको ज़्यादा वो मिला। तो इससे ये हुआ कि पाकिस्तान में उसके बाद पार्टीशन के बाद बड़े बड़े कव्वाल हुए, क्योंकि वहाँ पर उसको प्रमोट किया गया उस तरह से। तो उस समय पूरे सब कॉन्टिनेंट की आवाज़ बन गए थे। साबरी ब्रदर्स हैं, हामिद अली बेला हैं और अजीज़ मियाँ हैं, पठाने खान हैं, ये सारे नाम फिर उधर से ही आने लगे थे।
अच्छा, आप अभी रेडियो की बात कर रहे थे। जब नुसरत पहली बार पिछली सफ़ में बैठा हुआ एक लड़का है और उसको जो इंचार्ज थे वो कहते हैं वहाँ पे कि भाई आगे आओ, इनको टोली का वो करने दो, है ना, इनको सरदार बनाओ, इनको गाने दो।
बिल्कुल।
क्या था वो जब नुसरत पहली बार रेडियो पाकिस्तान पे पहुँचते हैं और वो सिर्फ लोगों का अपना कोरस में गए थे लेकिन फिर लीड कव्वाल बन गए।
हाँ, वो वाक़या कुछ यूँ है कि बहुत से लोग बैठ कर के मश्क कर रहे थे कि एक दो घंटे के बाद जो महफिल शुरू होगी उसमें ऐसे गाएंगे, रिहर्सल हो रहा था वहाँ पे।
रिहर्सल कर रहे थे,
तो नुसरत भी उस रिहर्सल में हिस्सा लेकर के बैठे हुए थे और कुछ ना कुछ वो गुनगुना रहे थे।
हाँ।
तो कहने तो कहा जाता है कि उस रेडियो के जो सेक्रेटरी थे उन्हें एक आवाज़ बहुत अच्छी लगी।
और बहुत अच्छी लगी। इस कदर आवाज़ उनकी अच्छी लगी कि वो साहब अपने ऑफिस से उठ करके कि वहाँ पर आ गए कि जहाँ पर ये लोग रिहर्सल कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने देखा कि एक मोटा सा बच्चा है बैठा हुआ है और कुछ गुनगुना रहा है, लेकिन उसकी जो आवाज़ है वो लोगों को खींच रही है और एक आवाज़ में कशिश है।
हम्म। हम्म।
वो आए और उन्होंने पूछा कि इस महफिल को लीड कौन कर रहा है, तो बताया गया कि नवाजिश अली ख़ान साहब जो हैं वो इसको लीड कर रहे हैं, आज की महफिल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये कौन हैं? तो ये उनके भतीजे हैं और फ़तेह अली ख़ान के बेटा हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
नाम तो सुना हुआ था।
हम्म।
तो कहा कि अच्छा, तो क्या ये बेहतर हो सकता है कि आज की महफिल को लीड जो है वो वो ये बच्चा करे। अब जो इनके हवारीन थे दाएं बाएं के लोग, उन्होंने एक दूसरे का मुंह देखना शुरू किया, कि जिसने <laughs> बिल्कुल, कि जिसने आज तक हमारे साथ गाया ही नहीं हो, पिछली सफ़ में भी इसको हम नहीं बैठालते थे, बस साथ में लेके चलते थे, और कहा जा रहा है कि इससे आप महफिल की शुरुआत कराओ।
क्योंकि ये तो वही नुसरत थे जिनको गाड़ी में बिठा देते थे ये लोग। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन सेक्रेटरी साहब का ज़ोर था कि नहीं नहीं, अगर होगा शुरू तो इन्हीं से होगा, हम दाव खेलना चाहते हैं इन पर, इनकी आवाज़ अच्छी है, मैंने कई लोगों को सुना है, लेकिन इसकी आवाज़ में जो एक अपनाइयत है वो औरों से बिल्कुल अलग है।
हम्म। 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 हम्म।
तो कहा गया कि नुसरत ने गाया और गाने के बाद उनकी पार्टी के जो लोग थे वो भी एक दूसरे का मुंह देख रहे थे कि कमबख्त ने आज तक वैसा तो गाया ही नहीं था जो आज इसने गा दिया है। तो धीरे धीरे फिर ये सिलसिला, हाँ, एक लीड करने का उनको एक मौका मिला कि साहब आप कीजिए, और वहाँ नुसरत कामयाब हुए और अपने ही पार्टी के लोगों को आईना दिखाया कि तुम जो हमें पीछे की सफ़ में डाल देते हो, नहीं, हम हमें भी कुछ खासियत है कि हम गा सकते हैं।
वो पहला मौका था जब नुसरत कहीं इस तरह से गा रहे थे। हाँ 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 हाँ। कभी एक दौर था कि जब पिताजी कहते थे कि भाई आपको डॉक्टर बनाएंगे, गवैया नहीं बनाएंगे।
हाँ, वो एक बहुत ही अजीब सी दास्तान है कि शुरू से फ़तेह अली साहब का ये कहना था, बेसिकली नुसरत का जो ख़ानदान है वो अफ़गानिस्तान से आया था अठारहवीं सदी में हिंदुस्तान, जालंधर के पास।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नुसरत के वालिद ने ये महसूस किया कि जो Qawwali में में बहुत कुछ नहीं रखा हुआ है, अगर एक अच्छी ज़िंदगी गुजारना है और समाज में एक बेहतरीन तरीक़े से रहना है तो Qawwali से काम नहीं चलेगा, बल्कि दुनियावी तालीमात जो हैं, दुनियावी तालीम जो है उसको लेना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उन्होंने ये सोचा कि जो फ़न मेरे दादा ने किया, जो फ़न मेरे बाप ने किया और जो फ़न मैं कर रहा हूँ और लोगों तक पहुँचा रहा हूँ, मैं वो फ़न अपने बेटे को ना सिखाऊँ और अपने बेटे को डॉक्टर बनाऊँ।
हम्म।
तो शुरू से लेकर के उनकी तवज्जो यही थी कि नुसरत जो है वो qawwali से, ढोल से, ताशे से, आवाज़ से, इन सब चीज़ों से दूर रहे और इल्म हासिल करे और डॉक्टरी की तरफ बढ़े।
हम्म, हम्म।
लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था।
और एक बार शायद वो रियाज भी कर रहे थे पीछे से
मंजूर
कर रहे थे बिल्कुल।
आप पकड़ हुए।
बहुत मुश्किल दौर से गुजरे थे उनके वालिद साहब भी। मतलब कहते हैं बंटवारे के समय जब बंटवारे के समय जब वो Pakistan गए, बुर्का पहन के जाना पड़ा था उनको <laughs> यहाँ से।
बंटवारा, हाँ। बुर्का पहन के।
तो अब उसके बाद अच्छा उस समय
अच्छा, वो उस समय ये भी था, वो थोड़ा मुस्लिम लीग की तरफ थे, तो लोग ये भी कह रहे थे कि कत्ल कर देंगे इनका, है ना?
हाँ, मुस्लिम लीग के सब हाँ, मुस्लिम लीग के सपोर्टर थे।
इसीलिए उनको जाना
हाँ
तो तो इंडिया में तो उस पर काफ़ी बवाल मचा हुआ था।
पड़ा वहाँ से।
हाँ हाँ हाँ।
तो उनको किसी तरह से जो है एक हिंदू फैमिली थी,
राय
हाँ हाँ।
तो राय खुर्शीद साहब उनके लोग जा रहे थे तो उन्होंने जो है बुरके बुरका पहना के इन
खुर्शीद साहब ने उन्हें।
हाँ।
ये इस परिवार को भी वहाँ रवाना कर दिया। तो वो देख रहे थे कि अभी चूँकि ना वो माहौल है, सब कुछ उथल पुथल था, दोनों मुल्क बंटवारे की उसमें जल रहे थे, तो कहीं प्रोफेशनल qawwali उस समय तो qawwali और ये सब चीज़ें तो हो नहीं रही थी, और खानकाहों पे आप उस तरह की कमाई नहीं होती, तो इसलिए भी एक वो था उनको कि अपने बेटे को हम ये ये फ़न छोड़ के उसको डॉक्टर बनाया जाए।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जब उन्होंने देखा कि बेटा छुप छुप के, एक्चुअली वही है, रूमी कहता है कि आप आम के पेड़ को कितना भी पानी दे दें उससे कटहल नहीं हो सकता, वो आम ही उसमें आएगा।
हम्म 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 हम्म
वो फ़ी मा फ़ी उनकी एक किताब है, तो उस किताब में वो कहते हैं कि रूमी की एक प्रेग्नेंट लेडी जो होती है वो सारे काम करती है, लेकिन उससे उसके अंदर चल रहे बच्चे के ग्रोथ पे कोई असर नहीं पड़ता, वो नौ महीने के बाद वो वही पैदा होता है।
हम्म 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 हम्म
तो उसी तरह से एक कलाकार है, एक क्रिएटिव आदमी है, वो चाहे कुछ भी करे, वो हज़ार चीज़ों में मुलव्विस हो, लेकिन लास्ट में उसको जो बनना होता है उसी तरफ विकास, एक अंदर अंदरूनी विकास चल रहा होता है।
हम्म
तो नुसरत को नुसरत बनाने के लिए जो है, जो पूरा डेस्टिनी का जो एक की एक विकास यात्रा चल रही थी, वो इसी तरह से चल रही थी, वो अंदर अंदर चल रही थी, जो नुसरत को भी नहीं समझ में आ रहा था कि हो क्या रहा है। उनको लग रहा था कि हम कहाँ अलग अलग चीज़ें कर रहे हैं, हम ये हमें क्या करवाया जा रहा है, लेकिन वो सब कुछ उनको उस तरफ माइल करने में मतलब साजिश करता है, पूरा जहान साजिश करता है जो जब आप कुछ सोचते हैं तो।
हम्म, अच्छा, ये आ, वो बताइए ज़रा, जो एक लाख अस्सी हज़ार उन्नीस सौ पचहत्तर के ज़माने में जो कव्वाल लेता था शो का।
जी, अजीज़ नाज़ां कव्वाल थे और उनका उस समय चढ़ता सूरज धीरे धीरे ढलता है ढल जाएगा, आ, उनका इतना फेमस हुआ, और भी उनकी कव्वालियाँ बहुत सारी।
ढल जाएगा,
आ, मैं नशे में हूँ, बिल्कुल।
मैं नशे में हूँ उन्हीं का है, है ना? हाँ।
आ, तो अब उनका क्या हुआ कि मतलब वो इतने पॉपुलर थे कि रांची में एक बार ट्रेन रोकनी पड़ी और लोग उनसे हाथ मिलाने के लिए इतने वो थे जैसे कोई हीरो आ, जा, आ जाता है उस तरह से एक कव्वाल को लोग पसंद करते थे।
हम्म।
और उसी समय जो है जब सोने का भाव 500 के आसपास था, 540 रुपये तोला था, उस समय उन्होंने एक शो के एक लाख अस्सी हज़ार रुपये लिए थे।
और वो उस ज़माने में मैं देख रहा हूँ कि कितना वो जब पूरा एकदम लोग दकियानूस, मतलब दकियानूसी नहीं कहेंगे उसको, कि इंडियन इंस्ट्रूमेंट पे ही हारमोनियम तबले, और वो आदमी बप्पी लहरी से पहले, आर डी बर्मन से पहले वो आदमी इलेक्ट्रिक गिटार अपनी उसमें।
बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने बहुत सारे प्रयोग किए हैं। तो कब मैंने कहा था ना पहले interview में मैंने कहा था कि सूफ़ी बहुत प्रयोगधर्मी होते हैं, तो वो हमेशा कुछ ऐसा करता है जो पहले नहीं हुआ है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ, मतलब वो तो बड़ा मेरे लिए बहुत वो ताज्जुब की बात थी कि बप- मैं तो सोचता था कि यही लोग लेके आए जो इंडिया में।
<laughs> ऐसी चीज़ें। जी। अच्छा, उनकी कहानी भी वैसी ही है।
हाँ।
उनके वालिद साहब जो है वो भी उनको खूब मारा करते थे कि <laughs> म्यूज़िक नहीं सीखना, मालाबारी थे वो बेचारे।
को- अच्छा।
और
हाँ हाँ, वो तो मलयाली थे वो, और उन्होंने फिर उसके बाद बाकायदा उर्दू सीखी अलग से।
बिल्कुल, और हर हर महीने वो तीन से चार किताबें मंगवाते थे Pakistan और इंडिया भर की, जो उर्दू में छपती थी, शायरों की किताबें।
अद्भुत अद्भुत लोग हैं। ये Habib Painter के बारे में बताइए, इसमें आपने बहुत कम लिखा है उनके बारे में। मैं बहुत उनका, मैं मतलब एक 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 होता है ना, मेरे साथ ऐसा होता है कि मैं एक कोई qawwali है एक, फिर उसको मैं महीने भर सुनता रहता हूँ, तो मैं उनका वो जो है वो महीने भर मैं सुनता रहा, महीने भर सुनता रहा।
जी, हबीब नहीं मालूम कौन सा था कि बहुत कठिन है डगर पनघट के।
हाँ हाँ हाँ, वही वही। हाँ, बहुत कठिन है डगर पनघट की।
अरे वो कमाल थे। और वो पेंट वो पेंट करते थे वो पहले, और किसी की नज़र और किसी की नज़र पड़ी उन, और उन्होंने देखा उनकी आवाज़ में कुछ उनको लगा कि ये उस समय qawwali में उसी तरह की आवाज़ चलती थी, आप पुराने कव्वालों को दे, देखेंगे तो सारे कव्वालों की आवाज़ वही उसी तरह से चलती, तो उनका उनका वो उनको अच्छा लगा।
हाँ, वो घर पेंट करते। हम्म हम्म
और उसके बाद जब इंडिया चाइना का वॉर हुआ तो उस समय उन्होंने देशभक्ति में बहुत सारी कव्वालियाँ पढ़ी, और तो उससे भी जो है नेहरू जी ने उनको सम्मानित भी किया।
हम्म।
और अभी जो है वहाँ पर अलीगढ़ में उनके नाम का एक पार्क भी है।
हाँ पार्क है। हम्म, मतलब कमाल कमाल लोग रहे हैं। मैं तो यही सोचता हूँ कि नुसरत को मैं देखता हूँ कि वो आदमी जिसको अंग्रेजी नहीं आती थी, अंग्रेजी सीखता है, और वो हॉलीवुड ग्रैमी, दो दो ग्रैमी के लिए नॉमिनेट होता है वो,
बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है।
है ना। अच्छा ये बताइए, ये यूरोप में जब गए थे, यूरोप गए तो वहाँ पे एक इनके साथ कुछ वैसा हो गया था, कुछ उन्होंने गलत कोई प्रोनाउंस कर दिया ऐसा लोगों ने कहा, फिर उसके बाद से <laughs> फिर बोला कि भाई तुम्हारा कत्ल कर देंगे, ये क्या बोल दिया।
बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने। बिल्कुल ये मसला बहुत उठ गया था।
हाँ
मामला ये था कि इकबाल सफ़ीपुरी का कलाम वो वहाँ पढ़ रहे थे और इस्मत तौबा करके वो पूरा कलाम था, लेकिन लोगों ने ये कह दिया कि इस्मत तौबा की जगह पर नुसरत जो हैं वो इस्मत काबा पढ़ रहे हैं।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ, इस्मत काबा, इस्मत काबा।
हाँ, इस्मत तौबा को ठुकराने का मौसम आ गया, ये लाइन थी और वो गुनगुना रहे थे, लेकिन लोगों ने ये फेमस कर दिया कि साहब आप जो हैं वो इस्मत काबा को ठुकराने का मौसम आ गया, मतलब काबा को आप ठुकराने की बात कर रहे हैं और उसकी इज़्ज़त मक्के में जो मक्के में जो काबा है उसके बारे में आप कह रहे हैं।
हाँ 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 हाँ। हम्म काबा। काबा मतलब मस्जिद, मस्जिद मक्के में जो है। हाँ हाँ समझ गया, हाँ हाँ काबा।
तो ये पाकिस्तान में जो ख़बर है आग की तरह फैल गई और पेशावर का जो इलाक़ा था वो पूरा, वहाँ से उनके नाम के साथ मुर्दाबाद के नारे भी लगे कि जैसे ही नुसरत जो है वो पाकिस्तान आएंगे उनसे ये पूछा जाएगा।
हाँ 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 हाँ।
और कई लोगों ने तो उनके कत्ल के बारे में भी राय जो है अपनी रख दी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन नुसरत की सबसे अच्छी खूबी ये मैं मानता हूँ कि वो उस कदर बुलंदी पर पहुँचने के बावजूद भी सूफ़ियों और शाह साहिबों से उसकी जो अकीदत थी वो बिल्कुल वैसे ही थी जैसे वो बचपन में रहा करता था।
हम्म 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 हम्म।
तो पाकिस्तान से साइम चिश्ती साहब एक बहुत बड़े सूफ़ी शायर हैं, कहा जाता, हाँ जिन बिल्कुल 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 उन्होंने यही कहा था कि साहब अगर मैं जा रहा हूँ तो मेरे बाद जो है मेरे भतीजे का ख़याल जो है वो आपको रखना है।
हाँ, जिनको जिनका बाजू पकड़ा गए थे फतेह, है ना, उनके पिताजी कहते भैया इनका ध्यान रखना आप तो। हाँ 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 हाँ, मुबारक अली खान, हाँ हाँ।
मुबारक अली ख़ान साहब का स्टेटमेंट था ये कि आपको रखना है। उन्होंने कहा कि आप मत घबराइए, जहाँ जहाँ पर नुसरत बहकेगा, जहाँ जहाँ पर नुसरत गलत जाएगा उसको मैं रोकूँगा और उसकी मैं इसलाह करूँगा।
हम्म हम्म हम्म
तो साइम चिश्ती साहब ने उस वक्त के वहाँ के अख़बार में ये पूरा मज़मून लिखा कि लोग जो नुसरत के बारे में बुरा भला कह रहे हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि नुसरत ने इस्मत काबा नहीं कहा है बल्कि इस्मत तौबा ही लिखा है और कहा है।
हम्म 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 हम्म।
फिर जा कर के लोगों ने उस चीज़ को बंद किया।
अच्छा, ये बॉलीवुड ने भी बहुत बहुत गाने इनके कॉपी किए। जैसे मैं तो ये पढ़ता मुझे पता चला तू चीज़ बड़ी है मस्त मस्त उनके से उठाया हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत सारे, मतलब हद तो तब वही अल्लाह को I love you I love you I love you कर उन पे हो गया है। नहीं, आप उन्होंने भी एक जगह कहीं कहा है कि आप कॉपी करें, इसमें दिक्कत नहीं है, फुहड़ता नहीं होनी चाहिए।
हाँ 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 हाँ, आपने पूरी लिस्ट दी है किन्ना सोड़ा मुझे रब ने बनाया, मेरा पिया घर आया, और राम जी मेरे दिल को कुछ नहीं भाई सजना तेरे बिना, ये जो हल्का हल्का सुरूर है, इससे ज़्यादा दुख न कोई, प्यार न बिछड़े, सांसों की माला, ये सब जो है नकल की गई।
अभी जो है अभी अभी दो और आ गए हैं।
अच्छा, कौन सा?
हाँ,
जी।
मेरे रश्के कमर और एक और आँख उठी टीम मोहब्बत
हाँ, अरे हाँ, आफरी आँख उठी, अरे हाँ मोहब्बत ने अंगड़ाई ली।
तो ये फना बुलंद शहरी का कलाम है।
अरे। बॉलीवुड तो खैर होशियार है कॉपी करने, नकल करने में बहुत होशियार है बॉलीवुड।
बहुत ज़्यादा।
और जिसमें जो है एक लेवल है वो तो बहुत तगड़े तरीके से नकल करता है और तुरंत कॉपीराइट स्ट्राइक भी मार देते हैं वो लोग, अगर आप उनका कुछ इस्तेमाल कर लेंगे, भले ही वो कॉपी हो कहीं से।
तो म्यूज़िक,
हाँ।
लिरिक्स लिरिक्स भी
लोगों ने तो कलाम भी अपने नाम कर लिया है, लिरिक्स भी कह दिया कि साहब वो फलाने का नहीं है, वो तो मेरा है।
हाँ।
और बहुत बहुत ये, लेकिन ठीक है, इसीलिए हमने किताब किताब करने का जो हमारा उद्देश्य था वो यही था कि मतलब नुसरत का कलाम तो है जो नुसरत ने पढ़ा है, लेकिन इसको लिखा किसने है उसके नाम के साथ दिया जाए, ताकि ऐसा ना हो कि रश्क कमर जो है वो आ, किसी और के नाम से पॉपुलर हो और वो फना बुलंद शहरी रह जाए।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ। अच्छा, ये आ, भारत दो दफ़े, मतलब पहले जो दो दफ़े आपने जिक्र किया, एक तो वो अजमेर वाला, दूसरा जब इनको राज कपूर ने Rishi Kapoor की शादी में बुलाया, वो बड़ा अच्छा किस्सा मुझे लगा कि नौशाद कहते हैं मैंने तो आपके पिताजी को जानता हूँ, आपके बारे में क्या कहूँ।
शादी में बुलाया था।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है।
फिर तो नुसरत ने आ, आप बताइए मैं क्या बता रहा हूँ, मैं ज़्यादा भावुक हो जा रहा हूँ।
जी, वो बहुत अच्छा वाक़या है कि पहली बार नुसरत को बुलाया गया एक ऐसी मजलिस में जहाँ पर बड़े बड़े कलाकार मौजूद थे और नुसरत और उनकी पार्टी के लिए भी ये एक बहुत बड़ा स्टेज था कि इतने कलाकारों के सामने में हमें जो है मौका मिलेगा और वहाँ हमें अपने फ़न का मुज़ाहिरा करना है।
हम्म। हम्म।
तो ये लोग जब बम्बई आते हैं और नुसरत के बारे में कहा जाता है कि नुसरत आपको जो है वो सिर्फ तीस मिनट या एक घंटे का मौका दिया जा रहा है, उसी में आप अपनी तमाम चीज़ों को पेश कर दीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
नुसरत ने जब गाना स्टार्ट किया तो वहाँ कर पर के जो लोग थे उन्होंने उनको रिवायतन लिया कि ये तो पेशे से कव्वाल हैं और कव्वाल बस वो qawwali ही गा सकता है, वो कुछ कलाम गाएगा, ढोलक बजा लेगा, बस उसके अलावा कोई ऐसा काम वो नहीं कर सकता है कि यहाँ पर जो इतने बड़े बड़े हुनर वाले लोग सब बैठे हैं वो उनसे मुतासिर हो जाएं।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
तो नौशाद ने भी ये कहा कि साहब हमने आपके बाप का नाम तो बहुत सुना है, आपके बाप में जो हुनर है, जो क्वालिटीज़ थी, उसके बारे में तो कोई डाउट ही नहीं है, लेकिन अब ये देखना चाहेंगे कि आप क्या कीजिएगा अपने बारे में।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो नुसरत ने ये कह दिया था कि साहब आप बैठ जाइए अभी और जब हम गा लें उसके बाद फिर मेरे बारे में जो भी राय आपको बनानी हो, जो भी राय आपको लिखनी हो, कहनी हो, वो कह दीजिएगा, अभी ना कहिए।
हाँ। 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 हाँ।
सारे के सारे लोग वहाँ पर बैठ गए।
हाँ।
नुसरत के जो पार्टी के लोग थे उनमें से एक साहब का ये कहना है कि जब नुसरत ने अलाप लेने शुरू किए, नुसरत ने गाना शुरू किया, तो जितने भी वहाँ हुनर वाले लोग सब बैठे थे उनकी आंखें खीरा का खीरा हो गईं कि साहब कव्वाल तो सुना है, लेकिन कव्वाल इस कदर कैफियत के साथ और इस कदर हुनर के साथ गा रहा है कि यहाँ पर जितने लोगों के अंदर जो जो क्वालिटी है सब उस एक शख्स में मौजूद है।
हाँ। हाँ। हाँ
तो नुसरत ने एक घंटे की महफिल को तीन घंटे में तब्दील कर दिया और कमाल यह है कि सुनने वाले को ज़र्रा बराबर भी ये एहसास नहीं हुआ कि वक्त भागा जा रहा है, लोग भागे जा रहे हैं।
तीन घंटे हाँ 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 हाँ
उसने तीन घंटा गाया और लोगों ने उसी शौक़ और ज़ौक़ के साथ जो है वो तीनों घंटा सुना। बाद में मुश्ताक साहब, ये नौशाद साहब को ये कहना पड़ा कि साहब जो क्वालिटीज़ बाप में थी वही क्वालिटीज़ जो है साहिबज़ादे में भी है।
ए, नौशाद ने। अच्छा, क्वालिटीज़ की बात कर रहे हैं तो नुसरत की- मतलब ये अलग तरह के नुसरत ने qawwali की पूरा उसमें जैसे कव्वाल का एक जैसे आ- अभी यही था ना कि वो तो qawwali करता होगा, पर इन्होंने ना उसमें जो शास्त्रीयता की है ना, जैसे वो भी ध्रुपद लेके आए, फ़तेह अली खान भी ध्रुपद लेके आए, क्योंकि भाई दो तीन मिनट में qawwali खत्म हो जाती थी, उन्होंने तीस मिनट का लंबा लंबा खींच देते थे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
वैसा ही कुछ नुसरत की qawwali की क्वालिटी बताइए, क्या थी नुसरत की qawwali, कैसे लोगों से अलग है, वो इतना फेमस कैसे हुआ?
एक्चुअली एक्चुअली नुसरत ने ट्रेडिशनल qawwali क्या होती है, क्लासिकल म्यूज़िक का इस्तेमाल तो उन्होंने किया, लेकिन क्लास qawwali क्या होती है और qawwali का स्ट्रक्चर क्या होता है, ये नुसरत ने लोगों को बताया।
हम्म हम्म हम्म
जैसे मैं qawwali के स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ, तो जब qawwali होती है तो qawwali का एक पूरा आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो सबसे पहले आ, उसको कहते हैं तज़मीन या दोहा।
हम्म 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 हम्म
शुरू में एक दोहा पढ़ा जाएगा, वो किसी का भी हो सकता है।
हम्म हम्म ठीक है।
उसके बाद किसी आ, शायर की गज़ल शुरू होगी
हाँ।
qawwali के रूप में, वो शुरू होगी, फिर एक शेर पे कव्वाल रुक जाएगा, उस शेर में किसी और शायर की एक का एक शेर लगाएगा, ऐड करेगा और उसको एक हाइट तक ले जाएगा, उसी शेर को रिपीट करते करते, उसी को गिरह लगाना कहते हैं।
हाँ। उसे गिरह लगाना उसी का
और वो फिर वापस उसी शेर पे आ जाएगा और फिर गज़ल शुरू होगी, फिर चलेगी। और इसी को अगर बार बार वो रिपीट करता है तो इसको कहते हैं तकरार।
अच्छा।
अच्छा, और उसमें जो है फिर उसके बाद धीरे धीरे इसी तरह से गिरह लगाते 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 आप जितना भी लंबा करना चाहें qawwali को, दो घंटे तीन घंटे आप लंबी qawwali कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अच्छा, उसमें जो तो ये जो पूरा फॉर्मेट है, जब नुसरत की कव्वालियाँ जब आप सुनेंगे तो ये फॉर्मेट आपको फिर आपको बहुत ही मतलब स्पष्ट दिखता है नुसरत की कव्वालियों में।
हम्म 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 हम्म
और बाद में इसी फॉर्मेट को बहुत सारे लोगों ने आगे चल के इसको कॉपी भी किया।
हम्म अच्छा, हाँ, तो मतलब मैं वही कह रहा हूँ कि वो आदमी हॉलीवुड फिल्मों में म्यूज़िक दे रहा है, है ना? वो बॉलीवुड में भी म्यूज़िक दे रहा है। और अच्छा इनके जो भाई थे वो भी बहुत बड़े वो थे अ, मतलब हारमोनियम बहुत बहुत तगड़ा हारमोनियम बजाते थे।
तबलेबाज हारमोनियम नवाज थे, बिल्कुल
और इवन कई कई जगह इन्होंने कहा भी है कि जो इनकी गज़लों या इनकी कव्वालियों का जो म्यूज़िक होता है वो
कंपोज वही कर,
वही देते थे।
वही देते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही। और ये सिलसिला उनसे पहले का था।
हम्म।
मामला ये था कि जब फ़तेह अली ख़ान साहब लीड करते थे तो उनके दाएं जानिब जो है वो मुबारक अली ख़ान बैठते थे और वही हारमोनियम पर भी बैठते थे।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो ये कमाल थी। जब ये चीज़ें, जब फ़तेह अली ख़ान साहब का इंतक़ाल होता है तो मुबारक अली साहब का साथ जो देते हैं वो नवाजिश देते थे और कभी कभार जो है वो सलामत अली देते थे।
हाँ। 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 हाँ।
तो उसी सिलसिले को बाद में ज़िंदा रखने के लिए नुसरत के साथ जो है उनके छोटे भाई फ़र्रुख़ फ़तेह अली ख़ान जो राहत के पिताजी हैं वो बैठते थे और वो इस फ़न को बढ़ाते थे।
पिताजी। हाँ हाँ।
नुसरत ने कहा है कि बाज़ बाज़ जगहों पर तो मुझसे भी अच्छा काम जो है वो फ़र्रुख़ का है।
हाँ।
फ़र्रुख़ को लोग उतना अच्छे से जानते भी नहीं हैं, लेकिन नुसरत की की तरक्की में फ़र्रुख़ का बहुत बड़ा हाथ है, बहुत बड़ा हाथ है, बिल्कुल।
वो नुसरत के भाई बन के ही रह गए। हाँ। हाँ हाँ। अच्छा, ये ग्रामोफोन आने से मतलब मैं देखता हूँ कव्वाल पहले जैसे Qawwali सिर्फ और सिर्फ पुरुष का पुरुष पुरुष प्रधान थी, ग्रामोफोन आने से महिलाएं भी इसमें प्रवेश, तो ये ग्रामोफोन जो आविष्कार था वो एक तरीके से एक है ना।
हाँ, हालांकि शुरुआती दौर में महिलाओं की Qawwali हमें मिलती है।
अच्छा।
हमने उसमें गुलदस्ता Qawwali का जो पहला वॉल्यूम है उसमें बहुत सारी महिला कव्वालों के के बारे में हमने बताया है।
हाँ।
शुरू में शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी थे, अब जो जो सोहरवर्दिया सिलसिला के बानी थे, हेड थे, जिनसे जिनसे शुरू हुआ था, तो वो अपनी किताब जो अवारिफ़ुल मारिफ़ में एक जगह लिखते हैं कि महिला का महिला कव्वाल भी हुआ करती थी।
हाँ, सुरावर्दी, हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और उसके बाद फिर जब हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने कुछ बंदिशें लगाई कि जो महिलाएं जो हैं वो Qawwali उनको नहीं पढ़नी चाहिए।
हम्म। हम्म। क्यों ऐसा क्यों किया गया?
अब क्योंकि दरगाहों की अपनी एक वो होती थी, एक
अच्छा, हाँ, बट बेसिकली Qawwali वो अ, सांस्कृतिक धार्मिक वाला मामला था ना, तो हाँ।
धार्मिक वाला मामला था। भजन के मैं मतलब इसको बार बार मैं भजन इसलिए कह रहा हूँ कि भजन का ही एक रूप था और उसमें जो है वो किसी तरह से अब शाम होती थी, Qawwali शाम में भी पढ़ी जाती थी।
रूप था। हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
किसी जो औरतों को शाम में घर से बाहर निकलना और किसी दरगाह पे अकेले रहना, ये भी जो है उस कल्चर नहीं था, तो इसलिए भी एक वो रहा।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद जब ये शुरू हुआ, ग्रामोफोन शुरू हुआ, तो इसने तो बहुत सारी बंदिशें ख़त्म कर दी।
एक चीज़ और भी हुई कि तीन मिनट में कव्वालों ने जो है qawwali पढ़ना सीख लिया।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तीन मिनट में किस तरह से qawwali पढ़ते हैं।
अच्छा, ये बड़ा वो था कि इसीलिए लोग कतराते भी थे ग्रामोफोन पर रिकॉर्ड करने से।
बिल्कुल, और शुरू में तो हर चीज़ को का विरोध होता है ना, ग्रामोफोन का ही विरोध हुआ कि भाई दो तीन चीज़ें थी।
हाँ।
एक तो यही कि पवित्र मांग मानी जाती थी qawwali. अब उसको लोगों ने ये कहा कि हमारी qawwali आप रिकॉर्ड तो कर लेंगे लेकिन दुकानों पर बजाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब हम तो हम तो यहाँ
पता चले कौन कहाँ किस उसमें सुन रहा है।
बिल्कुल, और उससे नुकसान भी हुए कुछ।
हाँ।
qawwali जैसे चौकियाँ बन गई, जो मुकाबले होने शुरू हो गए।
हम्म। हम्म।
और उस समय की एक और नई चीज़ थी, बैतबाजी टाइप होने लगी।
बैतबाजी टाइप होने लगी।
और एक और चीज़ थी कि qawwali का जो समय था उस समय का, उस समय तीन चीज़ों का बड़ा जोर था।
हम्म। हम्म।
एक तो तरक्की पसंद तहरीक जो चल रही थी, और दूसरा जो जासूसी जो नॉवेल्स बहुत लिखे जा रहे थे, और तीसरा फिल्में।
हम्म। हम्म।
ये फिल्म भी बहुत तेज़ी से उस समय ग्रो कर रही थी और जासूसी जो नॉवेल्स थे वो भी बड़े पॉपुलर हो रहे थे।
हम्म।
तो कव्वालों का कव्वालों के ऊपर इन तीनों चीज़ों का असर पड़ा ग्रामोफोन के समय में।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये क्या करते थे कि qawwali को इतना मतलब मिस्टीरियस बना देते थे और लास्ट लास्ट मिसरे में जाके उसका उसकी मिस्ट्री खोलेंगे।
हम्म। हम्म।
और जो तरक्की पसंद जो वैसी नज़में थी जो जो आ, मतलब मीटर में नहीं लिखी जाती थी, वैसी नज़में नज़मों का दौर चला था।
हम्म। हाँ।
अब उन नज़मों में ये था कि कोई भी फिर शायर बन गया, हर कव्वाल अपनी qawwali खुद ही लिखने लगा।
हम्म। हम्म।
तो उससे क्या हुआ कि qawwali का जो मयार था, क्योंकि कव्वाल qawwali हमेशा जो कव्वाल पढ़ते थे वो किसी न किसी सूफ़ी बुज़ुर्ग की पढ़ते थे या किसी न किसी शायर की पढ़ते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये चीज़ भी धीरे धीरे ग्रामोफोन के समय में कम होने लगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इससे जो है जो qawwali के मयार पे काफ़ी असर पड़ा और फूहड़ कव्वालियाँ भी बीच में आने लगी ग्रामोफोन में।
हम्म। हाँ हाँ।
आ, क्योंकि जब चीज़ें पॉपुलर होती हैं और लोगों को पसंद आ रही हैं तो आप फिर ये नहीं देखते कि
हम्म। बस फिर तुकबंदी मिलने लगी और जो है जैसे अब शायरी कविता का हाल हो गया उस तरह से, है ना वैसा।
तुकबंदी बनने लगी। बिल्कुल। लेकिन लेकिन इससे एक फ़ायदा ये हुआ कि बहुत सारे जो कव्वाल थे वो निकल के आए, जो मतलब छोटे छोटे कस्बों में या जिनको कभी चांस नहीं मिलता था, ये सारे कव्वाल जो है ये पॉपुलर होने लगे और इनको बुलाया जाने लगा।
हम्म। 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 अच्छा, इस मामले में मुझे नुसरत बड़े वो लगते हैं, ए, मतलब बड़े प्रोग्रेसिव लगते हैं कि वो अपनी उसकी जो कमाई होती थी उसके बीस हिस्से करते थे।
बिल्कुल।
हाँ, ये कहा गया है कि वो बीस
मतलब उसमें मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि उस ज़माने में कोई अपनी बहनों के लिए भी हिस्से निकाल रहा है।
बहनों तो बहन, उनके पार्टी के के जो दो लोगों का की, की डेथ हो चुकी होती है, उनका भी हिस्सा वो निकाल के उनके घर वालों को पहुंचाते थे।
हाँ। हाँ।
क्या कमाल है, मतलब मैं तो हाँ।
तो बीस हिस्सा करते थे और बीस में से आठ हिस्सा जो है
दो, दो हिस्सा दो
हाँ।
वो आठ हिस्सा
हिस्सा आप खुद रखते थे, दो हिस्सा दो भाई रखते थे।
खुद रखते, दूसरे उनके भाई रखते। हाँ हाँ, बाकी जो है अन्य दूसरे पार्टी वाले।
आठ हिस्सा जो है वो अपने जो उनके जो पार्टी वाले थे उन्हें देते थे, दो दो हिस्से वो ख़ुद लेते थे, दो राहत के लिए भी उन्होंने किया था और तीन जो उनकी बहनें थीं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ।
क्यों? क्योंकि ये मेरे बाप का वर्सा है जो Qawwali मैंने सीखी है, तो बाप का जो हिस्सा होगा उसमें बेटियों का भी होगा, तो वो इस नीयत से जो है वो वहाँ देते थे।
वाह। हाँ हाँ हाँ। हाँ। वाह वाह, क्या बात है।
तो नीयत उनकी बहुत अच्छी थी इस मामले में।
हाँ हाँ। अच्छा, नुसरत जब ये आते हैं बॉलीवुड में म्यूज़िक देने आते हैं, बहुत सारे, बहुत मतलब, तो वो बहुत ज़्यादा मतलब मुझ, मैंने मुझे ऐसा लगता है, पर्सनली लगता है कि बहुत ज़्यादा वेस्टर्नाइज हो जाते हैं नुसरत यहाँ जब आते हैं। अ, जब Qawwali Qawwali एक मतलब Qawwali को बहुत ज़्यादा वेस्टर्नाइज कर देते हैं, गिटार विटार सब लेके आते हैं, तो उसका मज़ा वो ख़राब हो जाता है।
लेकिन उसमें तो उसमें तो ये है ना कि म्यूज़िक डायरेक्टर कोई और होता है, आपको म्यूज़िक डायरेक्टर के हिसाब से काम करना पड़ करना पड़।
अच्छा। हाँ, सिर्फ गाना पड़ता है।
अब गुरुज़ ऑफ पीस जो एल्बम था ए आर रहमान साहब का, अब उसमें जो उनका म्यूज़िक है गुरुज़ ऑफ पीस वाला, वंदे मातरम सॉरी एल्बम था, और उसमें गुरुज़ ऑफ पीस ये सॉन्ग था।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ, बन- वंदे मातरम। गुरु जपीश।
अब गुरुज़ ऑफ पीस में देखें आप सारे इंस्ट्रूमेंट का यूज़ है, लेकिन उसमें नुसरत का वो नहीं है, उसमें ए आर रहमान साहब को सारे इंस्ट्रूमेंट चाहिए होंगे, नुसरत तो कोलैब कोलैब कर रहे हैं चाहे अगर
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। नहीं, कुछ कुछ जगहों पे उन्होंने खुद खुद भी म्यूजिक दिया है, उसमें भी मुझे लगता है कि वो थोड़ा सा मतलब बहुत हाँ।
वो लोगों की तरफ से कोशिश थी कि नहीं साहब आपको ऐसा करना है, लेकिन जहाँ नुसरत ने अकेले गाया है, अकेले, उसमें आप इन तमाम चीज़ों से उनको दूर दूर तक आप नहीं देखिएगा।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हम्म
नुसरत इन तमाम चीज़ों के कायल भी नहीं थे।
हम्म हम्म।
वो उस तरक्की पर चढ़ने के बावजूद भी उन्होंने कभी भी कोई ऐसा कलाम नहीं गाया जो आप ये कह सकते हैं कि नहीं नहीं साहब ये ये तो बहुत ख़राब कलाम है या बहुत अलग अंदाज़ का कलाम है।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, ये अ, इनसे कैसे इनकी भेंट हुई थी पीटर गैब्रियल से? वो यूरोप गए थे वहाँ अपना, इस तरह के बहुत किस्से हैं। इसमें भी मैंने देखा एक महबूब साहब मिल गए थे इनको, शंकर जी को।
जी शंकर शंकर शंभू का किस्सा भी बड़ा ज़बरदस्त है।
हाँ हाँ। हाँ।
दोनों भाई पहुंच गए अजमेर शरीफ, और अजमेर शरीफ में वहाँ के खुद्दामों ने कहा कि आप तो जो वहाँ के जो कव्वाल हैं उनमें से आप हैं नहीं, तो आपको तो पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
इन्होंने कहा ऐसा है तो हम यहीं सीढ़ियों पे बैठ जाते हैं, अनशन करेंगे जब तक जब तक आप घुसने ना दीजिएगा।
अनशन।
बैठे रहे काफ़ी दिनों तक। उसके बाद जब खुद्दामों ने इनको बुलाया तो इन्होंने देखा कि अरे, जब इन्होंने पढ़ा तो सब हैरान, और वहीं पे जो है वो म्यूज़िक डायरेक्टर महबूब <laughs> साहब थे।
हाँ। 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 हाँ।
अब उन्हें बड़ा अच्छा लगा वो कुनफा, वो जो रॉक स्टार मूवी में कैसे वो जो देखता है <laughs> वो वही वाला वही वाला सीन हुआ, उनको लेके लेके गए और फिर उसके बाद तो उन्होंने धूम मचा दी।
कौन सा? हाँ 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 हाँ
फिर तो शंकर सिंह बहुत सारे
हाँ, फिर तो मतलब उन्होंने बहुत बहुत सारी फिल्मों में गाया है, बहुत बहुत फिल्मों में गाया है, मैंने देखा इसमें। आ, हाँ बहुत बहुत फिल्मों में गाया है। अज, अज महबूब, हाँ कई सारी फिल्में हैं उन, उनकी आगे चल के। अच्छा ये सब आगे चल के ऐसा हुआ, ग्रामोफोन वाले लोग फिल्मों में बहुत आने लगे, है ना?
आने लगे। हाँ, मैं कहा तो ये तीन चीज़ों का बड़ा क्रेज़ था उस समय, एक, एक जासूसी नॉवेल्स का, फिल्मों का और तरक्की पसंद तहरीर का।
हाँ।
तरक्की पसंद नज़में लिखी जा रही थी, तो फिल्मों का तो चूँकि फिल्में इतनी पॉपुलर हो रही थी तो हर किसी को फिल्म में जाना था,
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ
तो इसलिए भी जो खानकाही कव्वाल कुछ थे उन्होंने फिल्मों का रुख किया।
हाँ। चलिए, खानकाही कव्वालों ने कैसे फिल्म का रुख किया, कैसे नुसरत जिसको कहते थे ये मोटू नुसरत <laughs> और वो नुसरत कितने कितने बड़े क्या मकबूल कव्वाल हुए नुसरत। नुसरत के बाद फिर हम लोगों ने ग्रामोफोन पे वो पूरा कमाल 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 किस्से आप आपने भी सुने होंगे, मैं क्या दोबारा से उनको रिपीट करूँगा। तो ये किताबें जो हैं, ये किताब कम, इनकी किताबों की ख़ास बात यह है कि ये किताबें पहले तो उस पर आपको रैयान भाई और सुमन जी का कमाल का एकदम बढ़िया इंट्रो भूमिका मिलेगी। उसके बाद जो कव्वालियाँ जिनको हम जानते नहीं हैं, कई लोग तो ये जानते हैं ये नुसरत नहीं लिखी होगी, लेकिन अंदर उसमें पूरा कलाम है, किसने लिखा है, क्या किया है। तो ये आपको रेख्ता पब्लिकेशन से मिल जाएंगी किताबें, ख़रीद लीजिए खड़ाक से, तुरंत तुरंत खरीद लीजिए ये दोनों किताबें आपको। ये है Gramophoen Qawwali है, और ऐसी कई बहुत सारी किताबें, वहाँ जब आप जाएंगे तो सब मिलेगा। पिछले वीडियो में हमने बताया भी था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे इस वीडियो के। और ये नुसरत की किताब है, इसको और इसको दोनों को ख़रीद के पढ़ डालिए। और इसकी जो भूमिकाएं लिखी हैं, मैं तो कायल हो गया, मैंने तो सोशल मीडिया पे सोशल मीडिया पे भी शेयर किया था, जो इन लोगों ने भूमिकाएं लिखी हैं, मतलब लगता है कि क्या कहेंगे, अब आप पढ़िए तब तब देखिएगा जो इन लोगों ने लिखा, जो इन लोगों ने लिखा है और जो संकलन किया है, जो संपादन किया है। तो शुक्रिया, मैं मैं था अनुभव, मैं था, मैं हूँ अनुभव, और आप देख रहे थे TV9 डिजिटल। शुक्रिया।